नमस्कार दोस्तों, आज हम आपको एक ऐसे खजाने के बारे में बताएंगे जो धरती पर प्रकृति ने हमें प्रदान किया है। जी हाँ, यदि हम इस खजाने के बारे में थोड़ी सी भी जानकारी सही ढंग से हासिल कर लें तो कई तरह के रोगों का उपचार हम घर बैठे ही कर सकते हैं, या यूं कहें कि इस खजाने का लाभ उठाकर हम खुद ही डॉक्टर बन सकते हैं। तो आइए दोस्तों, आपको बताएं गुणों की खान कही जाने वाली विटामिन iron युक्त पालक के बारे में। जी हाँ, पालक का सेवन कर हम मोटापा भी कम कर सकते हैं। इतना ही नहीं, किस तरह से पालक के सेवन से आंखों की रोशनी बढ़ाने के अलावा अन्य रोगों को अपने शरीर से दूर कर सकते हैं। बारहवीं शताब्दी से हो रहा है पालक का उपयोग। शीत ऋतु की फसल पालक का बारहवीं शताब्दी से अफ्रीका में उपयोग शुरू हुआ, जो धीरे-धीरे यूरोप में पहुंच गया। ईसा के पूर्व इसके बारे में चीन में भी इसके उपयोग की जानकारी है। चीन के बाद नेपाल में इसका प्रयोग बताया गया। पालक की पत्तियां व तने शाक के रूप में खाए जाते हैं। पालक में खनिज तथा विटामिन पर्याप्त मात्रा में उपलब्ध हैं। पालक है गुणों की खान। पालक सर्दियों के मौसम में सबसे स्वास्थ्यवर्धक सब्जी मानी जाती है। पालक में जो गुण पाए जाते हैं वह अन्य किसी सब्जी में नहीं पाए जाते। आमतौर पर पालक को केवल हीमोग्लोबिन बढ़ाने वाली सब्जी माना जाता है, परंतु यह सच नहीं। पालक में iron, vitamin, protein, carbohydrates, fat व फाइबर भरपूर मात्रा में होता है। साथ ही पालक में calcium, magnesium, vitamin A, B और सी भारी मात्रा में पाए जाते हैं। शरीर में खून की कमी को करे दूर। पालक में iron की मात्रा बहुत अधिक होती है। पालक के सेवन से हीमोग्लोबिन बढ़ता है। खून की कमी से पीड़ित लोगों को पालक खाने से लाभ मिलता है। गर्भवती महिलाओं को देता है लाभ। गर्भवती महिलाओं में आमतौर से फोलिक एसिड की कमी हो जाती है। इसकी कमी को दूर करने के लिए पालक का सेवन लाभदायक होता है। सबसे खास बात यह है कि पालक में पाया जाने वाला कैल्शियम बच्चों, बुजुर्गों के अलावा गर्भवती व स्तनपान करवाने वाली महिलाओं के लिए बहुत लाभदायक होता है। पालक का सेवन करने से स्तनपान करवाने वाली माताओं के स्तनों में अधिक दूध बनता है, जो बच्चे के विकास में अधिक मदद करता है। भूख बढ़ाने में करता है मदद। पालक हृदय संबंधी बीमारियों से लड़ने में मददगार है। पालक में पाए जाने वाले विटामिन सी क्षय रोग से बचाते हैं। सलाद में इसको खाने से पाचन तंत्र मजबूत होता है, साथ ही भूख भी बढ़ती है। बालों को झड़ने से रोकता है। पालक का सेवन केवल शरीर को स्वस्थ ही नहीं बनाता, बल्कि बालों को झड़ने से भी रोकता है। जो लोग बाल गिरने की समस्या से परेशान हैं, उन्हें समुचित मात्रा में पालक का नियमित रूप से सेवन करना चाहिए। बाल झड़ने का मुख्य कारण iron की कमी होता है, जिसे पालक के सेवन से पूरा किया जा सकता है। चेहरे की सुंदरता बढ़ाए, रूखापन करे कम।
पालक त्वचा को रूखा होने से बचाता है, साथ ही चेहरे के कील मुहासे मिटाने और त्वचा को स्वस्थ रखने में मददगार होता है। पालक का पेस्ट बनाकर चेहरे पर लगाने से चेहरे से झाइयां दूर होती हैं। या पालक व गाजर के रस में थोड़ा सा नींबू रस मिलाकर पीने से चेहरा सुंदर और कांतिमय होता है। मसल्स को दे मजबूती। शरीर को गठीला व मसल को मजबूत करने के लिए पालक का सेवन बेहद लाभदायक है। पालक में मौजूद अजैविक नाइट्रेट मांसपेशियों को मजबूती प्रदान करता है। पालक के सेवन से मोटापा करें कम। पालक के रस को यदि गाजर के रस में मिलाकर पिया जाए तो इससे शरीर की चर्बी कम होने लग जाती है। इसके अलावा पालक के रस में नींबू का रस मिलाने से भी मोटापा दूर होता है। पथरी को कणों में तब्दील कर बाहर निकाले। पालक का काढ़ा बनाकर इसके सेवन से पथरी पिघलकर मूत्र के साथ कणों के रूप में बाहर निकल जाती है। सुबह सवेरे आधा गिलास कच्चे पालक का रस पीने से कब्ज की समस्या समाप्त हो जाती है। आंतों के रोगों में पालक की सब्जी खाने से मदद मिलती है। पालक बढ़ाए आंखों की रोशनी। पालक आंखों के लिए काफ़ी अच्छी होती है। इसके सेवन से आंखों की रोशनी बढ़ती है। पालक का सेवन आंखों के लिए एक वरदान है। आंखों की रोशनी को बढ़ाने के लिए गाजर व टमाटर के रस को समान मात्रा में पालक juice में पीना चाहिए। चेहरे की झुर्रियों को करे कम। पालक के सेवन से चेहरे की झुर्रियां दूर हो जाती हैं। पालक के रस को नींबू के रस में ग्लिसरीन के साथ सोने के समय मिलाकर लगाने से लाभ मिलता है। इसका पेस्ट लगाने से भी मदद मिलती है। साथ ही फोड़े व फुंसी को समाप्त करने के लिए पालक का सेवन लाभदायक होता है। सो दोस्तों, यह थी पालक से जुड़ी जानकारी। हर दिन नए और बेहतरीन वीडियोस देखने के लिए channel D5 Hindi को ज़रूर सब्सक्राइब करें और इसी तरह के बेहतरीन आर्टिकल्स पढ़ने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक को क्लिक करें। जुड़े रहें channel D5 Hindi के साथ।